कबीरदास जी कहते हैं, निंदक नियरे राखिए, आंगन कुटिय समाए, बिन पानी साबु बिना निर्मल करे सुखाए। कहा कि आपकी जो निंदा करने वाले हो, आलोचना करने वाले हो, आपके जो आलोचक हो, उसको पास में रखिए, समीप में रखिए, नियरे राखिए, नजदीक रखिए। निंदक नियरे राखिए, आंगन कुटी समाए। कहा कि आपका जो घर हो, उसका जो अंगना हो, वहां पे उनकी कुटिया बना करके दीजिए और वहां पे उनको रखिए, क्योंकि आलोचक यदि जीवन में हो तो जीवन बदल सकता है। समझना, जिस किसी को भी आलोचना करने वाले मिले और जिसके पास आलोचना सुनने की ताकत हो, उसका जीवन परिवर्तित हो जाता है। एक तो समझना, एक तो आलोचना करने वाले मिले, वो हमारा पहला पुण्य, और दूसरी हमारी शक्ति है कि आलोचना सुनने की हमारे में ताकत हो। संसार में कई लोग ऐसे हैं जो आलोचना नहीं सुन सकते, जो कहता है कि नहीं हम चाहे गलत हो लेकिन हम उसको सुन नहीं सकते कि हम गलत हैं। उनको पता है कि गलत है, गलत मार्ग पर जा रहे हैं, लेकिन फिर भी वो सुन नहीं सकते। इसीलिए मैं तो कहता हूं कि आपकी आलोचना करने वाला कोई हो ना तो समझना आप पुण्यशाली हो। जो पुण्यशाली हो उसी की आलोचना करने वाला कोई होता है। इसीलिए हमारा लिखा गया कि निंदक नियरे राखिए, आंगन कुटी समाए। कहा कि आलोचकों को समीप रखिए, नजदीक रखिए। कितने नजदीक? कहा कि आपके घर के बाहर उनका घर बना करके दीजिए, चाहे तो आपके पैसों से घर बना करके दीजिए, क्योंकि आलोचक हो गए तो आपका जीवन बदलता रहेगा। बिन पानी साबु बिना। कहा कि आप जब नहाने के लिए बाथरूम में जाते हो तब शायद पानी और साबुन की जरूरत पड़ती है। साबुन और पानी से आपकी काया निर्मल होती है, लेकिन यहाँ कबीरदास जी यह कहते हैं कि बिन पानी साबु बिना निर्मल करे सुखाए। पानी और साबु के बिना आपकी काया को निर्मल कर सके, यह ताकत आलोचकों के पास है। और इसीलिए परमात्मा महावीर ने भी यही बात कही कि जीवन में समझना, निंदक से डरना नहीं है, उसको सुनना है। परमात्मा महावीर ने शब्द दिया, समझना। परमात्मा महावीर ये कहते हैं कि निंदक से डरना नहीं है, उसको सुनना है और सुन करके हमारे जीवन में कहीं ना कहीं परिवर्तन लाना है, कहीं ना कहीं हमारे जीवन को बदलना है। इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जीवन में वो सौभाग्यशाली है जिनके जीवन में कोई आलोचक है, क्योंकि आलोचक हमें सही मार्ग पर रखते हैं, हमें सही रास्ते पर रखते हैं। हम कहीं इधर उधर भटक जाए तो भी हमें सही मार्ग पर लेकर आते हैं।
प्रेम भक्ति, आराधना, प्रवचन के अद्भुत संगम से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें GuruPrem Mission की यूट्यूब चैनल को और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।